नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
कृषि ऋण माफी योजना की 29 दिसंबर से होगी शुरुआत। मुख्यमंत्री hemant Soren के नेतृत्व में चल रही सरकार 29 दिसंबर को अपनी पहली वर्षगांठ मनाएगी। बता दें, इस मौके पर राज्य सरकार किसानों को बड़ा तोहफा देने जा रही है। इसी दिन मुख्यमंत्री राज्य के किसानों के लिए झारखंड कृषि ऋण माफी योजना की शुरुआत करेंगे। योजना के तहत 2000 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। बता दें, कृषि विभाग ने मुख्यमंत्री को जानकारी दी है कि ऋण माफी योजना का काम अंतिम चरण में है। सभी बैंकों को 30 नवंबर तक फसल ऋण ले चुके किसानों के खाते को आधार से लिंक कराने का निर्देश भी दे दिया गया था। अब तक 12 लाख में 8 लाख ऋण खाते को आधार से लिंक कर दिया गया है। इसका वेरिफिकेशन किया जा रहा है। वेब पोर्टल बनाने का काम भी अंतिम चरणों में है। पलायन करने वाले मजदूरों की संख्या जुटाएगी झारखंड सरकार। मुख्यमंत्री hemant Soren ने मजदूरों के अंतर्राज्यीय पलायन की स्थिति की जानकारी और श्रमिकों की संख्या जुटाने के निर्देश पदाधिकारियों को दिए हैं। साथ ही मजदूरों के कल्याण के लिए कार्य योजना तैयार करने को कहा है। बता दें, मंगलवार को श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग की समीक्षा के क्रम में उन्होंने पलायन करने वाले मजदूरों के लिए टोल फ्री नंबर जारी करने को भी कहा, जिससे वे अपनी परेशानी साझा कर सके और सरकार उनकी परेशानी का समाधान कर सके। हॉट बाजारों में माओवादियों के टारगेट पर पुलिस। झारखंड में भाकपा माओवादी के द्वारा पुलिस बलों को लगातार टारगेट करने की कोशिश की जा रही है। बता दें, सरायकेला के कुकड़ू हाट की तर्ज पर भाकपा माओवादी पुलिस बलों पर हमला कर सकते हैं। जून 2019 में माओवादियों ने साप्ताहिक हॉट में हमला कर पाँच पुलिसकर्मियों को शहीद कर दिया था। बता दें, पुलिस बलों पर साप्ताहिक हॉट बाजार या माओवादी प्रभाव वाले जिलों में ऐसे ही हमला हो सकते हैं। इसे लेकर राज्य पुलिस मुख्यालय ने सभी जिलों के एसपी को विशेष तौर पर अलर्ट किया है। पुलिस बलों को अलर्ट करते हुए कहा गया है कि बाजार हॉट में मूवमेंट के दौरान पूरी तरह सावधान रहे, किसी भी तरह की लूज मूवमेंट न करे या बिना काम के बाजार न जाएं। आंगनबाड़ी में बच्चों को मिलेगा अंडा, मुख्यमंत्री। झारखंड को हर हाल में कुपोषण मुक्त राज्य बनाया जाएगा। सूबे के आंगनबाड़ी केंद्रों में बच्चों के लिए गुणवत्तापूर्ण पौष्टिक आहार उपलब्ध होगा। बच्चों के शारीरिक और मानसिक विकास के लिए संचालित सभी योजनाओं को प्रतिबद्धता के साथ लागू किया जाएगा। राज्य में कुपोषित बच्चों और एनीमिया पीड़ित महिलाओं की पहचान के लिए सर्वे भी होगा। हेल्थ वर्कर्स इनका मेडिकल चेकअप करा कर डाटा तैयार करेंगे। ये निर्देश मुख्यमंत्री hemant Soren ने मंगलवार को दिए। उन्होंने झारखंड मंत्रालय में महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा विभाग के कार्य प्रदर्शन की समीक्षा की।
जमूर नदी किनारे सरकारी जमीन घोटाले की जांच करेगी एसीबी। रांची जिले के कांके अंचल स्थित नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी के पीछे स्थित जमूर नदी और उसके आसपास के सरकारी जमीन घोटाले मामले में भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो को जांच करने के प्रस्ताव को मुख्यमंत्री hemant Soren ने मंजूरी दे दी है। एसीबी को अधिकतम 45 दिनों के भीतर इस घोटाले की जांच कर प्रारंभिक रिपोर्ट देने को कहा गया है। सरकारी जमीन और जुमार नदी को अतिक्रमित करने तथा बेचने से संबंधित तैयारी में सम्मिलित सरकारी पदाधिकारियों, कर्मचारियों और जमीन माफियाओं के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। बनहौर में बन रहे फ्लैट की लॉटरी आज। रांची नगर निगम द्वारा बनहौर में बनाए जा रहे 175 फ्लैटों की लॉटरी बुधवार को दीक्षांत मंडल रांची बीवी परिसर में होगी। लॉटरी में भाग लेने को लेकर सभी लाभुकों को रांची नगर निगम द्वारा सूचित किया गया है। बता दें, दिन के 11 बजे से लॉटरी का यह कार्यक्रम होगा। ज्ञात हो, पूर्व में लॉटरी का यह कार्यक्रम एक दिसंबर को निर्धारित था, लेकिन बिना किसी कारण के इस लॉटरी को रद्द कर दिया गया था। रांची से लखनऊ, पुणे, वाराणसी के लिए विमान सेवा की मांग। बिरसा मुंडा विमानपत्तन सलाहकार समिति की बैठक मंगलवार को एयरपोर्ट परिसर में हुई। बता दें, अध्यक्षता समिति के अध्यक्ष सांसद संजय सेठ ने की। इस दौरान समिति के सदस्यों ने रांची से चेन्नई नई विमान सेवा शुरू होने पर प्रसन्नता जाहिर की। साथ ही आग्रह किया कि रांची हवाई अड्डे से कुछ नए सेक्टरों जैसे लखनऊ, पुणे, वाराणसी सहित अन्य जगहों को भी जोड़ा जाए या सीधी विमान सेवा हो ताकि अधिक से अधिक लोगों को लाभ मिल सके। श्रम विभाग में रिक्त पदों पर भर्ती जनवरी तक। राज्य के श्रमिकों का कल्याण और सर्वांगीण विकास को प्राथमिकता पर रखते हुए श्रम विभाग के रिक्त पदों को भरने के लिए जनवरी 2021 तक रोड मैप तैयार किया जाएगा। श्रमिकों के लिए रफ्तार से काम करने वाली टीम बनाई जाएगी। यह निर्देश मुख्यमंत्री hemant Soren ने मंगलवार को दिया है। उन्होंने श्रम नियोजन, प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग की समीक्षा की और अधिकारियों को जरूरी दिशा निर्देश दिए। झारखंड में एक सौ बयासी नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख दस हज़ार छः सौ उनचालीस है, जबकि एक लाख सात हज़ार आठ सौ अंठानवे लोग स्वस्थ हुए और नौ सौ अठासी की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या संतानवे लाख पैंतीस हज़ार नौ सौ पचहत्तर है, जबकि बानवे लाख चौदह हज़ार आठ सौ छः लोग स्वस्थ हुए और एक लाख इकतालीस हज़ार तीन सौ अंठानवे की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस बत्तीस हज़ार इकसठ मिले हैं। बता दें, भारत में एक्टिव केस तीन लाख सतहत्तर हज़ार तीन सौ छत्तीस है। वहीं झारखंड में एक्टिव केस सत्रह सौ तिरपन बचे हैं। झारखंड में एक्टिव केस इस प्रकार हैं: रांची सात सौ संतावन, पूर्वी सिंहभूम दो सौ सत्तर, बोकारो उनासी, धनबाद सतहत्तर, सरायकेला बासठ, देवघर तिरपन, हजारीबाग उनचास, लोहरदगा चौवालीस, रामगढ़ अड़तीस, साहेबगंज तैंतीस, गुमला तीस, पलामू तीस, गढ़वा उनतीस, खूंटी छब्बीस, पश्चिमी सिंहभूम छब्बीस, चतरा पच्चीस, दुमका पच्चीस, कोडरमा उन्नीस, जामताड़ा अठारह, लातेहार अठारह, सिमडेगा अठारह, पाकुड़ दस, गोड्डा आठ, गिरिडीह सात एक्टिव हैं।
गैर सरकारी स्कूलों में नियुक्ति पर बैठक आज। राज्य के गैर सरकारी अल्पसंख्यक माध्यमिक विद्यालयों में नियुक्त प्रोन्नत प्रधानाध्यापक, नवनियुक्ति सहायक शिक्षकों की नियुक्ति के मामले को लेकर माध्यमिक शिक्षा निदेशालय में बुधवार को बैठक होगी। इसके लिए माध्यमिक शिक्षा निदेशक जटाशंकर चौधरी ने अधिसूचना जारी कर दी है। स्कूलों में शुरू होगी सोशल इमोशनल लर्निंग। राज्य के सरकारी स्कूलों के विद्यार्थी अब सोशल इमोशनल लर्निंग भी सीखेंगे। इसके लिए स्कूलों में विज्ञान, गणित, सामाजिक विज्ञान, भाषा के विषयों के साथ साथ इसमें अच्छे नागरिक बनने के कौशल का विकास किया जाएगा। स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग इसकी तैयारी कर रहा है और नए साल से ऑनलाइन इसकी शुरुआत की जा सकेगी। बता दें, इसमें मिडिल, हाई और प्लस टू स्कूल के छठी से बारहवीं तक के विद्यार्थी के लिए इसमें प्रावधान किए जाएँगे। स्कूली बच्चों को चाइल्ड ट्रैफिकिंग, चाइल्ड मैनेजिंग की भी जानकारी दी जाएगी और इससे होने वाले नुकसान के बारे में भी बताया जाएगा। काले कानून से हरित क्रांति को हटाने की साजिश, बन्ना गुप्ता। राज्य के स्वास्थ्य मंत्री और कांग्रेस के वरिष्ठ नेता बन्ना गुप्ता ने कहा कि केंद्र सरकार ने तीन काले कानूनों के माध्यम से किसान, खेत मजदूर, छोटे दुकानदार, मंडी मजदूर व कर्मचारियों की आजीविका पर एक क्रूर हमला बोला है। यह किसान, खेत और खलिहान के खिलाफ एक घिनौना षड्यंत्र है। केंद्रीय भाजपा सरकार तीन काले कानूनों के माध्यम से देश की हरित क्रांति को हराने की साजिश कर रही है। मिशन वन मिलियन स्माइल ने गर्म कपड़ों का किया वितरण। रांची जिला प्रशासन और सामाजिक प्रयास से जरूरतमंदों के बीच गर्म कपड़ों का वितरण किया गया। इसमें कपड़े पहुँचाने की मुहिम मिशन वन मिलियन स्माइल्स के तहत मंगलवार शाम को हात्मा बस्ती के जरूरतमंद लोगों के बीच 200 गर्म कपड़े वितरित किए गए। होटवार जेल में होगी ऑर्गेनिक खेती। झारखंड के प्रमुख जेलों में से एक रांची के बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा में सजायाफ्ता कैदी अब ऑर्गेनिक खेती करेंगे। इसके लिए यहाँ के कैदियों को प्रशिक्षण दिया जा रहा है। बता दें, जेल कैंपस के अंदर खाली पड़ी जमीन को खेती के लिए तैयार किया जा रहा है। बिरसा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के साइंटिस्ट द्वारा पहले फेज में आजीवन कारावास की सजा काट रहे 50 कैदियों को खेती की ट्रेनिंग दी जा रही है। एक कैदी अमृत योजना के तहत जेल के अंदर पाँच एकड़ जमीन में गौमूत्र और गोबर का उपयोग कर ऑर्गेनिक खेती करेंगे। किसानों के आंदोलन में अपना उल्लू सीधा कर रही विपक्षी पार्टियाँ, रघुवर दास। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री सह भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास ने कहा कि किसानों के आंदोलन में विपक्षी पार्टियाँ घुसकर अपना उल्लू सीधा करने का काम कर रही है। इनका किसानों के हितों से कोई लेना देना नहीं है। हर कदम पर इनका पाखंड दिख रहा है। भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष ने बयान जारी कर कहा कि राज्य के एक मंत्री ने किसानों की बड़ी योजना ही बंद कर दी तो एक ने धान खरीदना ही बंद करा दिया। बता दें, कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष रामेश्वर उरांव ने राज्य सरकार के वित्त मंत्री के रूप में आदेश दे दिया कि किसानों से नमी वाला धान न खरीदा जाए, लेकिन उनकी पार्टियां चाहती है कि केंद्र सरकार किसानों की सारी उपज न्यूनतम समर्थन मूल्य पर खरीद ले। झारखंड के सभी पंचायतों में होगी श्रमिक मित्रों की नियुक्ति। राज्य के सभी पंचायतों में श्रमिक मित्रों की नियुक्ति की जाएगी। मुख्यमंत्री के निर्देश पर श्रम विभाग इसकी तैयारी कर रहा है। फिलहाल राज्य में चार सौ बहत्तर श्रमिक मित्र कार्यरत हैं। इन पर राज्य भर के मजदूरों का ब्यौरा जुटाने और श्रम विभाग में उनका निबंधन कराने की जिम्मेदारी है। बता दें, प्रति मजदूर निबंधन पर उनको पंद्रह रुपए का भुगतान किया जाता है। कक्षा नौवीं से बारहवीं तक के लिए स्कूल खोलने का प्रस्ताव। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने नौवीं से बारहवीं तक के विद्यार्थियों के लिए स्कूल खोलने का प्रस्ताव तैयार किया है। अगर सभी कक्षाओं के लिए स्कूल नहीं खोलना संभव हुआ तो बोर्ड परीक्षा 2021 के मद्देनजर केवल दसवीं और बारहवीं के विद्यार्थियों के लिए स्कूल खोलने की अनुमति मांगी जाएगी। विभाग इसका प्रस्ताव आपदा प्रबंधन विभाग को भेजेगा। वहां से अनुमति मिलने के बाद ही स्कूल खोलने पर अंतिम निर्णय लिया जाएगा। बता दें, अगर सरकार ने अनुमति दी तो दिसंबर के अंत तक स्कूल खोला जा सकेगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ यदि आप कंबल वितरण में अपना योगदान देना चाहते हैं तो बिल्कुल आप इस नंबर पर डोनेट कर सकते हैं। Thank you.